चलिए भाई, सभी जवानों का एक बार फिर से वोकैब की मॉर्निंग टीम में एक बार फिर से welcome है। मॉर्निंग vocab session में PSP sir के साथ आप सभी का welcome है। आइए फिर स्टार्ट करते हैं बेहतरीन से सेशन को, जहां पर हम कुछ और वोकैब को, अपनी वोकैब को इन्हांस करेंगे, कुछ नए रूट वर्ड सीखेंगे, नए Mnemonics सीखेंगे और कुछ ईडियम्स भी अब इंक्लूड करने मैंने चालू कर दिए हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं, विदाउट डिले सेशन की तरफ बढ़ते हैं, वन बाय वन डिस्कस करते हुए हम आगे चलने वाले हैं। डे नंबर 8 है और धीरे धीरे आप देखेंगे, आ, मैं एक बात आपसे ज़रूर इंसिस्ट करना चाहूँगा कि आप लगातार सेशन के साथ कॉन्टिन्यूस रहें। आप ये बात पाएंगे कि महीने भर के अंदर आपके अंदर वोकैब में बहुत बड़ा इम्प्रूवमेंट देखने को मिला है। जो भाई बंधु ये कहते हैं कि भाई वोकैब नहीं बनती है, तो मैं कहता हूँ वोकैब चालीसा मैंने बनाई है, वो वोकैब चालीसा यही है। जैसे मॉर्निंग में आप प्रेयर करते हो वैसे आपको ये करना है, है ना। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं विदाउट डिले, डे नंबर 8। और आज बात करेंगे कुछ और रूट्स की, जिसमें बात करेंगे रूट में मिस के बारे में। MIS का मतलब हेट से होता है, ये वाली बात आप जानते हो। और इससे कई सारे वर्ड आपके बनते हैं, जैसे मिसंथ्रोप बनता है, मिजोगेनिस्ट बनता है, मिजोगमिस्ट बनता है, है ना। इस तरीके के वर्ड आपको देखने को मिलते हैं। तो पहला वर्ड जो है वो मिसंथ्रोप है, हेटर ऑफ मैनकाइंड है। इसके बारे में अगर हम बात करें तो ये क्या है, हेटर ऑफ मैनकाइंड। मानव जाति से घृणा करने वाला इंसान क्या कहलाता है, मिसंथ्रोपिस्ट कहलाता है, या मिसंथ्रोप उस तरीके की क्वालिटी हो जाएगी। मिस का मतलब हेट हो गया, और एंथ्रो वर्ड जो आता है ये किसके लिए आता है, मैनकाइंड के लिए आता है। एंथ्रो कहिए या एंथ्रोप कहिए, इसका मतलब होता है मैनकाइंड से, ह्यूमन बीइंग से इसका लेना देना होता है। मिजोनॉमर, मिज का मतलब आ, वैसे हेट हो गया, और नॉम का मतलब नेम से है, तो ये रॉन्ग नेम है बेसिकली। इसके बारे में लिखोगे तो रॉन्ग नेम। अब यहाँ पर हेट नेम लिखना उतना अप्रोप्रिएट नहीं है, तो यहाँ पर लिखेंगे रॉन्ग नेम। मिजोनॉमर, जिसका नाम सही नहीं है। वैसे नेम से रिलेटेड कई सारे बनते हैं, एलोनिम बनता है, सोब्रिक्यूट बनता है, और इसी तरीके से आप पढ़ते हो आपको वर्ड देखने को मिलेंगे, जैसे एलोनिम हो गया, आपका सोब्रिक्यूट हो गया, या इसी तरीके से कुछ और वर्ड नेम से रिलेटेड जैसे एक्रोनिम बन जाता है, जैसे स्यूडोनिम बन जाता है, इस तरीके से बहुत सारे वर्ड बनते हैं। मिजोगैनिस्ट के बारे में बात करते हैं, और गायनी वर्ड जहाँ पर लगाते हो वहाँ पर फीमेल की बात करते हो, GYN या GYNE, इसका मतलब किससे होता है, फीमेल से होता है। तो ये कह रहा है मिजोगैनिस्ट, मिजोगैनिस्ट का मतलब हो गया hater of, IST लगने से आपका कॉमन नाउन बन जाएगा, IST से कॉमन नाउन, तो ये क्या हो जाएगा, hater of man, hater of female या हेटर ऑफ वीमेन, नारी जात से घृणा करने वाला जो इंसान है उसको बोलते हैं मिजोगैनिस्ट। मिसोलोजिस्ट, लॉजी वर्ड स्टडी के लिए आता है, जिसको पढ़ाई से ज्ञान से घृणा है उसको बोलते हैं मिसोलोजिस्ट, हेटर ऑफ नॉलेज या हेटर ऑफ स्टडी भी लिख सकते हो आप इसको, हेटर ऑफ नॉलेज या हेटर ऑफ स्टडी भी लिख सकते हो, है ना। तो ये आपको ध्यान रखना। और इसमें एक वर्ड और बन जाता है मिजोगैमिस्ट, ये एक वर्ड पर्सन और होता है मिजोगैमिस्ट, गम मतलब आप जानते हो मैरिज होता है, पीछे डिस्कस कर चुके हैं। मिस मतलब हेट हो गया, I S T मतलब कॉमन नाउन हो गया, तो ये हो गया hater of, hater of marriage, शादी से घृणा करने वाला व्यक्ति, हेटर ऑफ मैरिज, है ना, हेटर ऑफ मैरिज, उसको बोलते हैं मिजोगैमिस्ट। अब इसके बाद एक दूसरा रूट है, दो दो रूट यहाँ पर स्टार्ट कर दिए मैंने, तो पहला रूट तो क्लियर हो गया। दूसरा रूट आता है जब आप बात करते हो सी ए पी की, एक और रूट है यहाँ पर हम सी ए पी की बात करेंगे। और सी ए पी का मतलब किससे होता है, हेड से होता है। सी ए पी का मतलब किससे होता है, हेड से होता है, है ना। जैसे कैप्शन, कैप्शन का मतलब होता है शीर्षक, हेडिंग जिसको आप बोलते हो, तो कैप्शन मतलब एक तरीके की हेडिंग है, है ना। तो कैप्शन मतलब होता है हेडिंग। आप कहते हो इस, आ, इस आ, पिक को आप क्या कैप्शन देना पसंद करेंगे, इस आर्टिकल को आप क्या कैप्शन देना पसंद करेंगे, है ना। इसी से वर्ड बनता है कैप्टन। कैप्टन भी हेड होता है, आप ऐसे कह सकते हो, है ना। तो कैप्शन है, कैप्टन है, कैप्टन वर्ड भी इसमें आ जाएगा। आप चाहें तो कैप्टन भी इसमें लिख सकते हैं। कैप्टन भी किस तरीके का व्यक्ति है जो हेड होता है, कैप्टन, है ना। तो ये कैसा होता है, ये head, head of the team, उसको आप कैप्टन बोलते हैं। कैपिचुलेट, है ना, कैपिचुलेट करने का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है सरेंडर कर देना। जब कोई अपने हेड को झुका दे रहा है कि भैया अब ठीक है, द एंड, ठीक है। तो कैपिचुलेट, कैपिचुलेट करने का मतलब समर्पण करना होता है, सरेंडर करना होता है, तो इसका मीनिंग हो जाएगा सरेंडर करना। हेड को क्या कर दिया उसने, कैपिचुलेट कर दिया, सरेंडर कर दिया, इसी को गिवन बोलते हैं। पर कैपिटा, पर कैपिटा का मतलब होता है पर हेड, ठीक है। पर कैपिटा का मतलब होता है पर हेड। पर हेड का मतलब एक इंसान के हिस्से में कितनी चीज़ आने वाली है वो है पर हेड। पर हेड का मतलब पर पर्सन, पर इंडिविजुअल, है ना। जैसे कहा जाए कि भाई गवर्नमेंट ने कोई स्कीम लॉन्च की और उस स्कीम के तहत हर एक व्यक्ति को इतने इतने रुपए मिलने वाले हैं, तो आप कहते हो पर हेड कितना मिलेगा। और रिकैपिचुलेट करने का मतलब समराइज करना होता है, ये थोड़ा सा आपको लर्न करना पड़ेगा। इसका मतलब होता है समराइज करना, है ना। रिकैपिचुलेट मिलता जुलता वर्ड है रिकैपिचुलेट, है ना। इसका मतलब होता है समराइज करना, है ना। तो ये ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। बी लेबर, बी लेबर के बारे में इसका मतलब होता है पीटना, किसी को बहुत ज़्यादा पीटना। बीट मर्सीलेसली, इसके बारे में अगर बात करें तो इसका मीनिंग होता है बीट मर्सीलेसली, कैसे पीटना, बुरी तरीके से पीटना, मर्सीलेसली। आजकल हमारे जो लेबर हैं, कीवर्ड क्या बना लिया आपने, लेबर बना लिया, लेबर को बुरी तरीके से पीटा जा रहा है। तो बी लेबर जो होता है, B labour, B O U R होगा, B E L A B O U R, belabour, इसका मतलब क्या होता है, बुरी तरीके से पीटना। और लुक्रेटिव, लुक्रेटिव मतलब होता है प्रॉफिटेबल, फायदेमंद। अब यहाँ से Mnemonics वाले क्वेश्चन स्टार्ट हो गए आपके। लुक्रेटिव का मतलब होता है फायदेमंद, प्रॉफिटेबल। अब आप इसका कीवर्ड क्या बनाते हैं, लुक रेट, लुक रेट, रेट देखो कितने इफेक्टिव हैं, कितने फायदेमंद हैं, है ना। लुक्रेटिव का मतलब होता है लुक रेट, रेट तो देखो कितने फायदेमंद हैं। मेलाफाइट, मेला मतलब बैड होता है, फाइट मतलब ट्रस्ट होता है, तो इसका मतलब बैड ट्रस्ट कह सकते हो या बुरी नीयत कह सकते हो, मिस ट्रस्ट ये कह सकते हो आप, मिस ट्रस्ट या बैड ट्रस्ट, है ना। इसका मतलब क्या है, मेलाफाइट का मतलब बुरी नीयत, एक तरीके से विश्वास जो सही नहीं है उसको मेलाफाइट बोलते हैं। एफ I D trust के लिए आता है, ये वाली बात आपने डिस्कस की थी। बायलैटरल द्विपक्षीय जिसको आप बोलते हो, है ना, दो पक्षों के बीच में जो समझौता हो रहा है, बायलैटरल मतलब द्विपक्षीय, दो लोगों के बीच में, दो टीमों के बीच में, दो नेशंस के बीच में, वो होता है बायलैटरल, है ना। तो इसका मतलब द्विपक्षीय कह सकते हो आप, द्विपक्षीय। जैसे मान लो कोई एक्सरसाइज है दो कंट्रीज के बीच में हो रही है, वो कैसी है, बायलैटरल है। दो देशों के बीच में कोई सीरीज चल रही है उसको बोलोगे बायलैटरल से। जैसे समय करंट में इंडिया और श्रीलंका के बीच में सीरीज होने वाली है, this is called bilateral. Bifurcate, bi का मतलब दो होता है, यहाँ से सिंपली ये बात आप समझ सकते हो, बाई का मतलब दो होता है, यहाँ पर भी बाई लगा है, बाई का मतलब क्या हो जाएगा, दो। बाइफरकेट करने का मतलब होता है दो हिस्सों में बांट देना, किसी भी चीज़ को दो हिस्सों में बांट देना, डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, क्या कहलाता है, बाइफरकेट, है ना। तो इसका मीनिंग अगर कहेंगे तो क्या बन जाएगा, divided into two parts, divided into two parts, दो भागों में बांट देना क्या कहलाता है, बाइफरकेशन कहलाता है। बाइफरकेट वर्ब है, इसका नाउन लिखोगे बाइफरकेशन आ जाएगा। बालमी, बालमी का मतलब होता है सुगंधित, है ना, फ्रेग्रेंट, फ्रेग्रेंट बोलता है आप, फ्रेग्रेंट या इसी को बोलते हो एरोमा, है ना, फ्रेग्रेंट या फिर क्या कहते हो एरोमा। बाल में, बालों में कैसा तेल लगाते हो, माकुआ तेल लगाते हो, बढ़िया सा सुगंधित तेल लगाते हो। तो सिंपली आप इसको लर्न कर सकते हो एक कीवर्ड बना करके कि बालों में हम लोग कैसा तेल लगाते हैं, कैसा ऑयल लगाते हैं, वो कैसा होता है और सुगंधित होता है, फ्रेग्रेंट होता है, एरोमेटिक होता है। आगे चलता है नेक्स्ट, इंसीसेंट। वैसे ये वर्ड बना है सीज से, अब इस वर्ड को समझिएगा, पहले इसका मीनिंग देखते हैं। मीनिंग होता है इसका लगातार, बिना रुके हुए, ये इंसीसेंट होता है लगातार। बाकी ये वर्ड बना है सीज से, सीज मतलब स्टॉप हो जाता है, तो यहाँ पर बीच में वर्ड सीज है, सीज का मीनिंग है बेसिकली यहाँ पर। तो इंसीसेंट मतलब होता है बिना रुके हुए, लगातार, कॉन्टिन्यूअस, उसको बोलते हैं इंसीसेंट। बिनाइन, बिनाइन का मतलब दयालु होता है, काइंड होता है। बी नाइन का मतलब होता है काइंड। Mnemonics क्या बना लिया, B nine, B plus nine, नौ लोग थे और नौ लोग कैसे थे, जो बहुत ज़्यादा काइंड हार्टेड थे, जो बहुत ज़्यादा दयालु थे, बहुत ज़्यादा सिंपैथेटिक थे, है ना। तो उसके लिए वर्ड यूज किया बी नाइन। इनफरिएट, और ये वर्ड बना कैसे, पहले तो ये समझते हैं। इसके समझने के लिए पहले आपको फ्यूरी समझना पड़ेगा। फ्यूरी का मतलब एंगर होता है, क्रोध, और फरिएट और एटी लगा दिया, एटी मतलब क्या हो गया, वर्ब हो गया। इसी वर्ड के साथ अगर एटी लगा देते हो तो इसका मतलब क्या हो जाता है, गुस्सा दिलाना, है ना। इन्फरिएट करने का मतलब होता है टू गेट एंग्री, गुस्सा दिलाना, है ना। आगे बढ़ता है नेक्स्ट, एसेंचुएट। एसेंचुएट करने का मतलब होता है जोड़ देना, एम्फासाइज करना। इसको आप ये लिख सकते हो, एम्फासाइज करना, जोड़ देना, है ना, किसी बात पर जोड़ देना, वो होता है एसेंचुएट, या इसी को बोलते हैं एम्फासाइज, इसी को बोलते हो स्ट्रेस देना, या दूसरे शब्दों में आप इसको स्ट्रेस लिख सकते हो, S T R E double S, है ना। एसेंट, एसेंट, एसेंट मतलब उच्चारण करना। जैसे कहा जाए कि भाई जिस जितने वर्ड्स आप पढ़ रहे हो उनको सही से प्रोनाउंस नहीं करोगे तो फिर आप वर्ड्स रिकॉल नहीं कर पाओगे। तो एसेंचुएशन बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो एसेंट का इसको किससे लर्न कर पाओगे, एसेंट से याद कर पाओगे कि एसेंट पर टीचर बहुत ज़्यादा एसेंचुएट कर रहे हैं कि भाई सही उच्चारण करो, इस चीज़ पर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस डालना है। पाव सिटी, सिटी में पाव की कमी है, शायद पहले भी हो चुका है। वर्ड्स रिपीट हो जाए तो परेशान ना होना, वर्ड्स की संख्या बहुत लंबी है और वो आ, मुझे भी याद नहीं रहता वो पहले हुआ नहीं हुआ है, फिर वो उस तरीके कारवां चलता रहेगा। कई बार तो जानबूझ करके रिपीट कर दूंगा मैं, क्योंकि वो लर्न हो जाए धीरे धीरे आपको। पाव सिटी का मतलब कमी होता है, सिटी में पाव की कमी है। सिंपली आपने Mnemonics बना लिया, कीवर्ड बना लिया, सिटी में पाव की कमी है। अवर्ट मतलब होता है रोकना, कुछ बुरा होने से रोकना, उसको अवर्ट बोलते हैं। तो अवर्ट का मतलब क्या होता है, stop doing, to stop doing, to stop doing something that is unpleasant. तो इसका मतलब रोकना होता है, आप सिंपली कह सकते हो। और ये बना कैसे, वी आर से बना। वी आर मतलब होता है टर्न, आर का मतलब नॉट, कोई चीज़ होने नहीं देना चाह रहे हो आप, है ना। आप चाहते हो ये चीज़ ना हो, और अगर ये चीज़ हो गई तो फिर हमारा बहुत ज़्यादा लॉस हो जाएगा। तो दिस इज कार्ड अवर्ट, इसको अवर्ट बोलते हैं। आगे चलते हैं पेंसिव। पेंसिव का मतलब होता है विचारमग्न, इसको बोलते हैं कंटेम्पलेटिव। अगर आप लिखना चाहें एक वर्ड तो ये हो जाएगा कंटेम्पलेटिव। कंटेम्पलेटिव का मतलब विचारमग्न होता है। थॉटफुल कह सकते हो आप इसी को, क्या कह सकते हो, थॉटफुल। थॉटफुल का मतलब विचारधीन होता है, थॉटफुल का मतलब विचारधीन होता है। पेन शिव है ना, शिव जो व्यक्ति है वो पेन को लेकर के बड़ा पेंसिव है कि भाई मुझे एक अच्छा पेन नहीं मिल रहा है, एक अच्छा पेन मेरे पेरेंट्स मुझे दिला नहीं रहे, तो वो उस चीज़ को लेकर के बहुत ज़्यादा पेंसिव है। शिव पेन को लेकर के बहुत पेंसिव है। कॉर्डियल, कॉर्डियल का मतलब फ्रेंडली होता है। कॉर्डियल का मतलब क्या होता है, फ्रेंडली होता है। कॉर्ड मतलब हार्ट होता है, सी ओ आर डी अगर बात करोगे तो इसका मतलब हार्ट होता है, है ना। तो आप दिल से किससे मिलते हो, जो आपका मित्र होता है, जो आपका दुश्मन नहीं होता है, जो आपका मित्र होता है उसी से आप दिल से मिलते हो। रेक्टिफाई, रेक्ट मतलब करेक्ट करना होता है, तो आर ई सी टी अगर कहीं पर लगाओगे तो इसका मतलब करेक्ट से होता है। तो रेक्टिफाई करने का मतलब क्या होता है, करेक्ट करना होता है। तो रेक्टिफाई मतलब करेक्ट होता है। रूट याद रखना, रेक्ट, रेक्ट का मतलब करेक्ट होता है। इसी से वर्ड रेक्टिफिकेशन बन जाता है, है ना। इसी से वर्ड करेक्ट भी बनता है। करेक्ट में भी अगर देखोगे तो वर्ड आपको आर ई सी टी लगा मिलता है, रेक्ट लगा मिलता है। नैव, नैव का मतलब होता है स्काउंड्रल, बदमाश, जो नया नया बदमाश बना है। स्काउंड्रल, स्काउंड्रल का मतलब बदमाश होता है, है ना, ये आप कहते हो, है ना। नैव, नैव का मतलब ऐसे नया होता है, है ना, जो बिल्कुल नया नया अभी बदमाश बना है, नई नई गुंडागर्दी, ठीक है।
ठीक है, आ, सीखी है उसने, वो कैसा है, नैव है, है ना, ठीक है। हम थोड़ा सा बदमाश क्या हो गए, सारी दुनिया, ठीक है, हमारे पीछे पड़ गई है। प्रोडिगल, प्रोडिगल का मतलब खर्चीला होता है। आजकल की जो गर्ल्स हैं, आजकल के जो गर्ल्स हैं वो कैसे हैं, प्रोडिगल हैं, स्पेंड थ्रिफ्ट है, स्पेंड थ्रिफ्ट आप ये कह सकते हो। आजकल के जो गर्ल्स हैं वो कैसी हो गए हैं, प्रोडिगल्स हो गए, गर्ल्स प्रोडिगल हैं, गर्ल्स प्रोडिगल हैं, ठीक है। इसका मतलब वो बहुत ज़्यादा खर्चीली है, बहुत ज़्यादा स्पेंड थ्रिफ्ट हैं। अब यहाँ से कुछ आपके ईडियम आते हैं जिन पर हमें बात करनी है। यूटोपियन स्कीम का मतलब, यूटोपिया अगर समझ लेंगे तो वहीं से क्लियर हो जाएगा। यूटोपियन स्कीम का मतलब होता है अनरियलिस्टिक का स्कीम, जो रियलिस्टिक स्कीम नहीं है उसको बोलते हैं अनरियलिस्टिक का, अनरियलिस्टिक स्कीम, है ना, अनरियलिस्टिक स्कीम। तो इसका मतलब जो रियलिस्टिक नहीं है, जैसे यूटोपिया का मतलब राम राज्य होता है जो रियल में एग्जिस्ट ही नहीं करता। आप ऐसे राज्य की कल्पना कर रहे हो जहाँ पर सब कुछ बढ़िया हो, एवरीथिंग इज वेल, जो कि पॉसिबल नहीं है, इसलिए इसको बोलते हैं यूटोपियन स्कीम, है ना, मतलब अनरियलिस्टिक स्कीम। आगे बढ़ते हैं next, upon one's will, sweet will, इसका मतलब योर ओन्स लाइकिंग, ठीक है, योर लाइकिंग बेसिकली आप ये कह सकते हो, है ना। क्या कह रहा है, वंस स्वीट विल, जो आपकी विल है, जो आपकी इच्छा है, विल का मतलब इच्छा होता है, है ना। तो विल से कई सारे बनते हैं, इल विल बनता है, ठीक है, इल विल का मतलब बुराई होता है, गुड विल अच्छाई होता है, है ना। तो ये क्या कह रहा है कि one's own, one's sweet will, जो आपकी सबसे ज़्यादा फॉन्डनेस है, जो सबसे अच्छी चाहत है, उसको बोलोगे आप वंस स्वीट विल, है ना। आगे चलता है नेक्स्ट, अप्स एंड डाउन्स, इसका मतलब उतार चढ़ाव होता है। अप्स एंड डाउन्स जीवन में आप जानते हो बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स आते हैं, बहुत बार प्रॉस्पेरिटी एंड एडवर्सिटी आती है, है ना। तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब प्रॉस्पेरिटी एंड एडवर्सिटी, एक और ईडियम बन जाता है, prosperity and adversity, prosperity and adversity, है ना। ये क्या कहते हो, मुसीबत और संपन्नता दोनों तरीके के, व्हील एंड वो, सुख और दुख, एक और ईडियम बन जाता है आपका weal and woe. Weal and woe का मतलब होता है सुख और दुख, ये दूसरा ईडियम बन जाता है। अप्स एंड डाउन्स है, प्रॉस्पेरिटी एडवर्सिटी है और व्हील एंड वो है। जैसे एक और आता है go through fire and water, आग पानी से होकर के गुजरना, वो भी एक ईडियम बन जाता है इसमें। अगर आप लिखना चाहें तो वो भी लिख सकते हैं, go through fire and water, go through fire and water, go through fire and water, है ना। आग पानी से होकर के गुजरना मतलब हर तरीके की मुसीबत का सामना करना। तो बात समझ में आ गई। Ups and downs, prosperity and adversity, weal and woe, go through fire and water, सबका मीनिंग एक ही है। uh, जीवन हमारा क्या है, सुख दुख का संगम है, ये वाली बात आप जानते हो, है ना। कभी uh, तन्हा ज़िंदगी होगी तो कभी खुशहाल ज़िंदगी भी होगी, है ना। कभी कोई आपसे जुदा हो जाएगा तो कभी कोई आपकी लाइफ में आ जाएगा, ये जीवन का नियम है। आगे चलते हैं, विल ओ विस्प, एक और ईडियम आपका बनता है, कौन सा बनता है, विल ओ विस्प। इसके बारे में अगर बात करें तो एक सेकंड रुकिएगा ज़रा, ये चलिए देखिए डिस्कस करते हैं। Will ओ विस्प का मतलब क्या होता है? एक आ, कह सकते हो बेसिकली एक ऐसी होप जो आपको मिसलीड करने वाली है, मतलब आपने भ्रामक उम्मीद लगा रखी है। आप मान लिया सपोज that, जैसे मैं एक छोटा सा एग्जांपल अगर मैं आपको समझाऊं तो आपको समझ में आ जाएगा। जैसे मान लिया दो कपल हैं और वो दोनों क्या करते हैं भाई, पहले वो बहुत बड़े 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 लंबे लंबे वादे कर लेते हैं और बाद में फुलफिल नहीं कर पाते हैं। वो क्या है, will O wisp है। तो इसका मतलब कैसे है, मिसलीडिंग होप, मिसलीडिंग होप है ना, जो आपको मिसलीड करने वाली आशा है, होप है, उसको बोलोगे will o wisp. With a grain of salt, इसका मीनिंग क्या होता है? With a grain of salt के बारे में अगर बात करोगे, कोई चीज़ आप एक्सेप्ट कर रहे हो लेकिन uh, ये वैसे है with a grain of salt, मतलब आप कोई चीज़ एक्सेप्ट तो कर रहे हो लेकिन उसके पूरी तरीके से आप उस चीज़ को लेकर के सहमत नहीं हो। हमने स्वीकार तो कर लिया लेकिन कहीं ना कहीं डाउट बना हुआ है। एक्सेप्ट हेजिटेंटली, इसको आप ऐसे लिखो, एक्सेप्ट हेजिटेंटली, हेजिटेंटली है ना, हेजिटेंटली। अच्छा, मैं ईडियम्स के बारे में आपको और बता दूं, एक तो ईडियम का सेशन हो चुका है संडे को, आप वहाँ से देख लीजिए, बहुत सारे ईडियम्स आपके कवर हो जाएंगे। अगर वाईटी वाले स्टूडेंट ये कंप्लेन करते हैं कि आपने कम कराया, तो मैं बता दूं आपको कि मैंने वो सेशन करा दिया, उसमें बहुत सारे ईडियम है, हालांकि 90 क्वेश्चन है लेकिन 90 क्वेश्चन से कहीं ज़्यादा आपको सॉल्व करा है। दूसरा, ये पर डे आपको ईडियम्स मिल रहे हैं, है ना, इनको करते जाइए, तो आप ये कंप्लेन ना करिए कि नहीं हमारे लिए चीज़ें नहीं कराई जा रही। बाकी ऐप वालों के लिए बता दूं, जो ऐप में ईडियम हो चुके हैं उनके अलावा एक्सटर्नल ईडियम और यहाँ पर मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ, कुछ तो वही मिल जाएंगे, कुछ और एक्सटर्नल मिल जाएंगे। एक बार रिकॉल करते हैं सारे के सारे क्वेश्चन, फिर उसके बाद वाइंड अप करते हैं सेशन को। मिस एक रूट, दो रूट आज बेसिकली पढ़े, एक मिस और दूसरा कैप, है ना। मिस का मतलब हेट होता है, कैप का मतलब हेड होता है। तो पहला मिसंथ्रोप हेटर ऑफ मैनकाइंड, दूसरा है मिसोनोमर रॉन्ग नेम, मिजोगैनिस्ट गायनी मतलब female, hater of female, miso misologist hater of knowledge, caption मतलब शीर्षक होता है, कैपिचुलेट सरेंडर करना होता है, पर कैपिटा मतलब पर हेड होता है, और रिकैपिचुलेट मतलब समराइज करना होता है। बी लेबर, इसको कैसे याद किया था, लेबर को बहुत पीटा जा रहा है आज की डेट में, तो ये हो गया बी लेबर। लुक्रेटिव रेट देखो कितने फायदेमंद है। मैलाफाइड बुरी नीयत होती है, बायलैटरल द्विपक्षीय होता है, बाइफरकेट दो भागों में बांटना होता है, बाल भी बालों में माकवा तेल लगाते हैं, इंसिसेंट मतलब लगातार होता है, बिनाइन नौ लोग कैसे थे, बहुत ही काइंड हार्टेड थे, इन्फरिएट मतलब गुस्सा दिलाना होता है, फ्यूरी से याद रखिएगा, एसेंचुएट मतलब होता है किसी बात पर जोर देना, उसको एसेंचुएट बोलते हो, पॉसिटी मतलब कमी होता है, अवर्ट मतलब होता है रोकना, पेंसिव मतलब होता है कंटेम्पलेटिव विचार मग्न जिसको बोलते हो, कॉर्डियल मतलब फ्रेंडली होता है, रेक्ट का मतलब करेक्ट होता है, पेंसिव को सिव पेन से याद किया था, कॉर्डियल को कॉर्ड से याद किया था, रेक्टिफाई में रेक्ट वर्ड लगा है, रेक्ट का मतलब ही करेक्ट होता है।
और नया मतलब स्काउंडर जो नया नया बदमाश हुआ है, ठीक है। प्रोडिगल मतलब होता है खर्चीला। आजकल के जो गर्ल्स हो गए वो प्रोडिगल हो गए, वो पहले चेक कर लेते हैं भाई तुम्हारे बैंक बैलेंस कुछ है कि नहीं है, ठीक है, देख करके पहली नज़र में यही चेक होता है, है ना। यूटोपियन स्कीम का मतलब अनरियलिस्टिक स्कीम होती है। इसके बाद वंस स्वीट वेल का मतलब लाइकिंग होती है। अप्स एंड डाउन्स मतलब उतार चढ़ाव होते हैं, सुख और दुख होते हैं। इसके बाद बात करते हैं विल ओ विस्प का मतलब होता है मिसलीडिंग होप। और लास्ट है आपका कौन सा, ग्रेन ऑफ सॉल्ट। किसी चीज़ को आप एक्सेप्ट तो कर रहे हो लेकिन जैसे ग्रेन में थोड़ा सा सॉल्ट मिल गया है तो आपको वो चीज़ सही नहीं लग रही है। आप जैसे कहा जाए कि मतलब आपने कोई फूड कुक किया है और उसमें हल्का सा ग्रे सॉल्ट जो है वो ज़्यादा हो गया है, तो आप खा तो रहे हो लेकिन मन से इच्छा संतुष्ट नहीं है, आप ऐसे कह सकते हो। तो वही है, किसी चीज़ को एक्सेप्ट कर रहे हो लेकिन आपको उसमें पूरी तरीके से सहमत नहीं हो, है ना। चलिए ये थे आपके वर्ड्स, होपफुली आपने एंजॉय किया होगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। अपने यार दोस्तों दुश्मनों के साथ सबके साथ शेयर जरूर कर दिया करो मेरे भाई। चले नाउ मोटो नेक्स्ट सेशन फिर मिलेंगे अनदर मॉर्निंग में एक नए जोश नए एनर्जी के साथ, नए जील और एंथुजियास्म के साथ आपसे इंटरेक्ट करेंगे। Thanks for attending this valuable session. Thank you everyone. जय हिंद।